Hello friends, मेरे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करूँगी चने के पानी के बारे में। ये चने के पानी आप जो देख रहे हैं, एक्स्ट्रा पानी जिसको फेंक देते हैं हम लोग, इसे बिल्कुल नहीं फेंकना है। इसके बारे में आप ज़रूर जानते होंगे चने के बारे में। देखिए, पानी बहुत फ़ायदेमंद होता है। हम इंसान लोग अगर कमज़ोर हो जाते हैं तो लोग कहते हैं चने भी खाइए और पानी भी पीजिए, ताकत मिलेगा। उसी तरह हमारे प्लांट को भी न्यूट्रिशन मिलना चाहिए भरपूर। आप समझ ही गए होंगे कि चने के पानी में भरपूर न्यूट्रिशन होता है, फास्फोरस होता है, आयरन होता है, इसमें हर तत्व पाया जाता है। इसलिए हम इंसान लोग पीते भी हैं और चने खाते भी हैं। ठीक उसी तरह हमारे पेड़ पौधों को भी न्यूट्रिशन की कमी हो जाता है। और कमी हम कैसे पहचानेंगे अपने पेड़ पौधों को? जैसे हम इंसान की कमज़ोरी महसूस होता है, उसी तरह पौधे भी कमज़ोर होता है। पर आप अपने पौधों को कैसे पहचानेंगे कि न्यूट्रिशन की कमी से आपका पौधा में क्या क्या कमी है, क्या क्या बीमारी हो रही है। सबसे पहले आपका पौधा ग्रोथ रुक जाएगा और पत्ते सब पीले होने लगेंगे। आप देख रहे होंगे मेरे प्लांट को कितने हरे भरे लग रहे हैं और इसमें फ्लावर्स भी भर भर के आ रहे हैं। टिकोमा का है, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। मैं ही यूज करती हूँ। अगर आपके प्लांट फूल नहीं आ रहा होगा और ग्रोथ रुक गया होगा, उसमें एक चने के पानी डाला करिए। इस तरह हम किचन वेस्ट निकले हुए चावल या दाल का पानी भी निकलता है, जैसे चावल दाल बनते रहते हैं हमारे घरों में, उसको भी नहीं फेंकना है और इस तरह प्लांट सब में डालते रहना है। इस पानी को खास कर आप फेंका नहीं करिए, डाला करिए, आपके प्लांट हरे भरे हो जाएँगे और फ्लावर्स भी भर भर के आएँगे। देखिए मैं इसको हमेशा यूज करती रहती हूँ, फेंकती नहीं हूँ। आपके घर में भी चने इस तरह भिगो कर सब्जी के लिए बनते होंगे या कच्चे खाने के लिए, उस पानी को नहीं फेंकिए, इसी तरह डालते रहिए। जैसे सब्जी हमारे घर में जो बनते हैं, सब्जी के छिलके, फल के छिलके, सारे हमारे प्लांट को काम आ जाता है। हम इसको कितना दिन में यूज कर सकते हैं, कम से कम इसे चार पाँच दिन तक यूज करिए, आपको दस पंद्रह दिन में आपका इसको देखने को मिल जाएगा। सबके प्लांट हरे भरे होने लगेंगे। इसका रिजल्ट अब चार पाँच दिन तक यूज करिए और दस पंद्रह दिन में ही रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। आपका प्लांट हरे भरे दिखने लगेगा, पत्ते भी नहीं पीले पड़ेंगे और ग्रोथ बहुत भर भर के होने लगेगा, फ्लावर्स भी भर भर के आने लगेंगे। कोई भी फ्लावर्स प्लांट में रखिए तो फ्लावर्स खूब अच्छी तरह आएगा। कोई भी प्लांट में रख सकते हैं चने के पानी को। जैसे सब्जी के छिलके हमारे घर में निकलते रहते हैं किचन में रोज़, अभी घिया, तोरू, कोई भी सब्जी के छिलके, मैं छिलकों को फेंकती नहीं हूँ। इसको आप डायरेक्ट मिक्सर में पीस कर पानी मिलाकर भी डाल सकते हैं, या इसको इसी तरह आप गमले में डाल दिया करिए, सूख जाएँगे, कंपोस्ट बन जाएँगे।
जैसे फल के छिलके हो गए, केला के छिलका और तरबूज के, एप्पल का, ये सबको फेंकना नहीं है, सबको आप डायरेक्ट डाल भी सकते हैं या इसको बनाना पील बनता है उस तरह बनाकर, एक तरबूज का भी मिक्सर में पीस कर इसका पानी निकाल कर डाल सकते हैं। जैसे एप्पल का छिलके, इसको आप डायरेक्ट इसी तरह गमले में डाल दीजिए, कंपोस्ट बन जाएँगे। इसी तरह हमारे किचन में, किचन वेस्ट ढेरों सारे न्यूट्रिशन का सामान मिल जाता है जो हमारे पौधों में काम आता है। उसको फेंकने से अच्छा है अपने प्लांट को खिलाइए पिलाइए, हरे भरे प्लांट को बनाइए और भरपूर फ्लावर्स लीजिए अपने प्लांट से। मैं कोई बाहर का केमिकल खाद नहीं देती। इसी तरह चने भी जब भी मेरे घर में भिगो कर सब्ज़ी के लिए बनता है, मैं उस पानी को निकाल कर डालती रहती हूँ। ये देखिए, हर एक एक प्लांट में डालती रहती हूँ, कभी इस पौधे में कभी उस पौधे में डाल देती हूँ। आप फ्लावर्स प्लांट में ही नहीं डालना है, कोई भी प्लांट में आप डाल सकते हैं, जिस ग्रोथ अच्छा होने लगेगा। फ्लावर्स प्लांट में इसलिए डालना है कि फ्लावर्स भी भर भर के आने लगेगा। देखिए कितने सारे कली बन गए हैं, रोज़ खिलते रहते हैं, कितना खूबसूरत येलो कलर लग रहा है। आप कोई भी प्लांट में डाल सकते हैं, ऐसा नहीं फ्लावर्स प्लांट में ही, जिसका ग्रोथ रुक गया है वो उसमें खास कर चने के पानी डाला करिए, आपको देखने को ही तुरंत मिल जाएगा। दस पंद्रह दिन में ही प्लांट ग्रोथ अच्छा होने लगेगा और पल्ले पीले पत्ते जो होने लगता है वो भी रुक जाएगा। इस तरह अब काबुली चना हो उसका भी पानी देना है, ऐसा नहीं है काले वाला चना मैं भिगोई थी, हमारे यहाँ सब्जी बनते रहता है। काबुली चने का भी पानी दीजिए, ये वाला चने का भी, कितने तरह चने आता है। इतना सा भी आप सुबह और शाम को भिगो कर रखिए, बारह घंटा उसका पानी निकले उसको डाला करिए। अगर आपके घर में सब्जी नहीं बनता हो तो भी आप इस तरह का भिगो कर पानी निकाल कर डाल दिया करिए। चने तो ऐसे भी खाया जाता है, कच्चा भी खाया जाता है। उसी तरह पानी को फेंकना नहीं है, प्लांट में डालते रहना है। कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिए फ्रेंड, सब्सक्राइब करिए, साथ के साथ शेयर भी कीजिए। और इस तरह का न्यूट्रिशन सामान को फेंकना नहीं है, भरपूर मात्रा में इस, इसमें भरपूर मात्रा का न्यूट्रिशन मिलता है। फास्फोरस तत्व हर तरह का इसमें विटामिन होता है चने के पानी में। जैसे इंसान लोग को खाने से विटामिन्स मिलता है, उसी तरह जैसे घोड़ा चना खाता है ताकतवर बनने के लिए, उसी तरह हमारे प्लांट को भी मिलना चाहिए ताकतवर सामान। कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगे लाइक करिए। Thank you.